केंद्र सरकार ने 24 अगस्त को एंप्लॉयीज के लिए Unified Pension Scheme का ऐलान किया है। एंप्लॉयीज लंबे समय से retirement के बाद अपनी पेंशन इनकम पर गारंटी की मांग कर रहे थे। UPS का फायदा सिर्फ उन एंप्लॉयीज को मिलेगा जो अभी नए पेंशन सिस्टम का हिस्सा है। रिटायर हो चुके NPS के सब्सक्राइबर्स भी इसमें शामिल होंगे। सवाल है कि क्या आपको NPS से UPS में स्विच करना चाहिए? एक्सपर्ट्स का कहना है कि NPS से UPS में स्विच करना चाहिए या नहीं, ये एंप्लॉयीज के लक्ष्य पर निर्भर करेगा। कुछ एंप्लॉयीज Share Market जैसे रिटर्न की उम्मीद कर सकते हैं, जबकि कुछ एंप्लॉयीज गारंटीड पेंशन पसंद कर सकते हैं। वैल्यू रिसर्च के सीईओ धीरेन्द्र कुमार ने कहा, अगर आपको इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में भरोसा है और आपके retirement में कई साल बचे हैं तो आपके लिए NPS में बने रहना फायदेमंद होगा। अगर आपको पता है कि शेयर बाजार कैसे काम करता है और आपके रिटायर होने में कम से कम 10 से 20 साल बाकी हैं तो NPS में काफी ज्यादा रिटर्न देने की क्षमता है। लेडर वेल्थ पर्सनल्स के सीईओ सुरेश सदगोपन का कहना है कि UPS का सबसे बड़ा अट्रैक्शन गारंटीड इनकम है। सरकार ने कहा कि UPS में एंप्लॉयीज को उसके अंतिम 12 महीने की औसत बेसिक सैलरी का 50% पेंशन मिलेगी। कई सरकारी एंप्लॉयीज के लिए ये बड़ा अमाउंट हो सकता है। उन्होंने कहा, NPS के सब्सक्राइबर्स UPS में स्विच करने पर विचार कर सकते हैं क्योंकि इससे retirement के बाद अपनी लाइफस्टाइल के लिए पर्याप्त पेंशन मिलती रहेगी। ये समझना जरूरी है कि UPS में भले ही पेंशन की गारंटी है, लेकिन ये ओपीएस यानी Old Pension Scheme से अलग है। UPS पूरी तरह से फंडेड स्कीम है। इसमें एंप्लॉयीज को अपनी बेसिक सैलरी और डीए का 10% कंट्रीब्यूट करना होगा। एम्प्लॉयर यानी सरकार अठारह दशमलव पांच फीसदी कंट्रीब्यूट करेगी। ये NPS में सरकार के चौदह फीसदी कंट्रीब्यूशन से ज्यादा है। ओपीएस में एंप्लॉयीज इस फंड में कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं, हालांकि वे जनरल प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट करते हैं। इंटरेस्ट के साथ ये पैसा retirement के वक्त एंप्लॉयीज को दे दिया जाता है। ओपीएस के डिफाइंड पेंशन स्कीम जो एंप्लॉयीज को मिलने वाली अंतिम सैलरी पर आधारित है। मर्सर कंसल्टिंग की इंडिया बिजनेस लीडर प्रति चंद्रशेखर ने कहा, UPS जैसे इन्फ्लेशन लिंक्ड स्कीम में एंप्लॉयीज के लिए इंटरेस्ट रेट और लॉन्गेविटी रिस्क घट जाता है क्योंकि इसका बोझ सरकार उठाती है। UPS के बारे में एक्सपर्ट्स का कहना है कि चूंकि ये डिफाइंड बेनिफिट और डिफाइंड कंट्रीब्यूशन स्कीम का मिक्स है, जिससे कॉर्प्स का प्रबंधन काफी ध्यानपूर्वक करना होगा। UPS में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज को दोनों को कंट्रीब्यूट करना होगा। सरकार के अठारह दशमलव पांच फीसदी कंट्रीब्यूशन में से आठ दशमलव पांच फीसदी एक अलग फंड में जाएगा, जिसे गारंटी रिजर्व फंड कहा जाएगा। एक बार UPS में स्विच करने पर वापस NPS में जाने का विकल्प नहीं। सरकार आने वाले दिनों में UPS के बारे में ज्यादा जानकारी देगी, जिससे उन्हें ये फैसला लेने में मदद मिलेगी कि इसमें उन्हें स्विच करना चाहिए या नहीं। UPS एम्प्लॉयज के लिए एक विकल्प है। वर्तमान और नए एम्प्लॉयज के पास NPS और UPS में से किसी एक का चुनाव करने का विकल्प होगा। सरकार ने कहा कि एक बार सेलेक्ट करने के बाद उसमें बदलाव नहीं होगा।